नमस्कार दोस्तों, अपने YouTube चैनल में मैं RISHI MISHRA आप सबका स्वागत करता हूँ। होली के मौके पर एक गीत फिल्माया गया था कि ये कैसी बेशर्मी है, ये कैसी हठधर्मी है और बेशर्मियों से कोई क्या बोले। ये गीत वैसे तो होली पर फिल्माया गया, लेकिन आजकल के सियासी माहौल में अरविंद केजरीवाल पर एकदम फिट बैठता है। 13 मई को एक घटना दिल्ली में मुख्यमंत्री आवास पर हुई। इस घटना में राज्यसभा सांसद और दिल्ली महिला आयोग की पूर्व अध्यक्ष स्वाति मालीवाल के साथ दुर्व्यवहार की शिकायत की गई, जो कि दिल्ली में एक कॉल सेंटर, पुलिस का कॉल सेंटर जो पीसीआर नंबर है, उस पर फोन करके स्वाति मालीवाल ने शिकायत की कि मुख्यमंत्री कार्यालय में उनके साथ दुर्व्यवहार हुआ है और मुख्यमंत्री के जो सबसे खास पीए हैं विभव, उन्होंने उनके साथ दुर्व्यवहार किया। इस मामले में पुलिस मौके पर मुख्यमंत्री आवास पर पहुँची, जहाँ उनको एंट्री नहीं मिली। बाद में स्वाति मालीवाल स्थानीय थाने में पहुंचकर उन्होंने पूरी कहानी बताई, लेकिन कोई लिखित शिकायत नहीं की। इसके बाद में तमाम तरह की बातें हुई, मीडिया में ये खबर आई और अचानक बीते रोज यानी कि बुधवार को संजय सिंह सामने आते हैं, राज्यसभा सांसद, आम आदमी पार्टी, और अपनी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में वे बताते हैं कि किस तरह से स्वाति मालीवाल के साथ विभव ने दुर्व्यवहार किया, जो कि मुख्यमंत्री के पीए हैं, और उन पर मुख्यमंत्री कार्रवाई करेंगे। ये बात यहाँ पर समाप्त होती है और भारतीय जनता पार्टी इसका विरोध करती है और तमाम राजनीति इस पर होती है। और आम आदमी पार्टी के औपचारिक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहने के बावजूद कि विभव ने दुर्व्यवहार किया और विभव पर मुख्यमंत्री कार्रवाई करेंगे, पूरी बेशर्मी के साथ अरविंद केजरीवाल के साथ वही विभव आज लखनऊ पहुँचते हैं, बीती रात लखनऊ पहुँचते हैं एयरपोर्ट पर। हमसाया थे वो अरविंद केजरीवाल का। और प्रेस कॉन्फ्रेंस आज सुबह akhileshyadav और arvindkejriwal की हुई। उससे वहाँ भी विभव समाजवादी पार्टी के कार्यालय में भी पहुँचे, कार में बैठे रहे। ये सवाल जब पत्रकार ने, हमारे साथी पत्रकार ने पूछा अरविंद केजरीवाल से, तो अपने सामने से माइक हटाकर उन्होंने akhileshyadav की ओर कर दिया। akhileshyadav की ओर माइक किया गया और akhileshyadav ने पहले तो कहा कि ये इससे भी और जरूरी सवाल हैं जो किए जा सकते हैं। फिर संजय सिंह ने इस मामले को गोलमोल करते हुए भारतीय जनता पार्टी के समय हुए, राज्यों में हुए महिला उत्पीड़न के मामलों को, मणिपुर को और उन्नाव को उठाया और प्रेस कॉन्फ्रेंस समाप्त हो गई। कुल मिलाकर स्वाति माल-, मालीवाल के मामले में विभव पर संजय सिंह आरोप लगाते हैं, अरविंद केजरीवाल उनको साथ लाते हैं। साथ तब लाते हैं जब संजय सिंह भी साथ हैं।
तो एक तरह से राजनीतिक बेशर्मी की इससे बड़ी कोई बानगी नजीर बड़ी मुश्किल में देखने को मिलेगी कि खुलेआम पार्टी की ओर से जिस व्यक्ति को एक मामले का दोषी बताया जा रहा है, उसी के ऊपर कोई कार्रवाई नहीं, कोई मुकदमा नहीं और कोई एक्शन नहीं और उसको साथ में उसके साथ गलबैयां हो रही, उसको हमसाया बना करके राजनीतिक अभियान में जुटाया जा रहा है। तो इस तरह से अरविंद केजरीवाल जो कुछ कर रहे हैं वो जगजाहिर हो रहा है। अब इसके पीछे की एक जो इनसाइड स्टोरी है कि दिल्ली में 13 मई को मुख्यमंत्री आवास पर उस सुबह हुआ क्या था, स्वाति मालीवाल के साथ ऐसा क्या हुआ था और क्यों हुआ था कि ये पूरा घटनाक्रम तैयार हो गया। वो स्वाति मालीवाल जो अरविंद केजरीवाल की बहुत नजदीकी रही हैं, उनकी सबसे खास सिपाह सलारों में से एक रही, आखिर वे इतनी ज्यादा उनसे दुराव कैसे हो गया और इस कदर नौबत आ गई कि एक राज्यसभा सांसद के साथ दुर्व्यवहार होने लगा। तो इसके पीछे की कहानी है यही राज्यसभा की सीट जो स्वाति मालीवाल को दी गई। स्वाति मालीवाल और आतिशी, ये दो चेहरे हैं जो महिला चेहरे हैं आम आदमी पार्टी के, जो काफी मुखर रहे अरविंद केजरीवाल के लिए और आम आदमी पार्टी ने इनको काफी बढ़ावा दिया। और अंदर खाने की बात यह है कि दोनों के बीच आतिशी और स्वाति मालीवाल में कड़ा कंपटीशन है। 2019 के लोकसभा चुनाव में स्वाति मालीवाल दिल्ली से टिकट चाहती थी लोकसभा चुनाव का, उनको नहीं मिला, आतिशी को मिला। आतिशी चुनाव हार गई। उसके बाद में 2020 में जब विधानसभा चुनाव हुआ, फिर स्वाति टिकट मांग रही थी, स्वाति को नहीं मिला, आतिशी को मिला। आतिशी ने विधानसभा चुनाव जीता। इसके बाद में स्वाति मालीवाल को संतुष्ट करने के लिए उन्हें दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष का पद दिया गया। मंत्री स्तर का दर्जा होता है, पूरा सम्मान होता है, तो स्वाति ने उस पद को ग्रहण किया और वो इतनी बोल्ड है कि उन्होंने हाल ही कुछ समय पहले अपने एक बयान में कहा था कि उनके पिता ने बचपन में उनके साथ यौन शोषण करने की कोशिश की, यानी कि वो डरपोक बिल्कुल नहीं है। जो मुखर होकर अपने पिता के खिलाफ ऐसा बयान दे सकता है वो बिल्कुल भी डरपोक नहीं है। इस पूरे घटनाक्रम के बाद में जब अरविंद केजरीवाल जेल गए और स्वाति मालीवाल ने उस तरह से मुखर होकर के उनका विरोध नहीं किया और मुखर होकर स्वाति मालीवाल ने arvindkejriwal की गिरफ्तारी का विरोध नहीं किया और बहुत ज्यादा उनके बयान नहीं आए, जिससे arvindkejriwal कुछ नाराज हुए।
कल एक बहुत ही निंदनीय घटना घटित हुई, जिसके बारे में आप सबको बताना चाहता हूँ। कल सुबह अरविंद केजरीवाल जी के आवास पर स्वाति मालीवाल जी मिलने के लिए पहुँची थी, ड्राइंग रूम में इंतजार कर रही थी। इस बीच विभव कुमार जी वहाँ पे आते हैं और उन्होंने स्वाति मालीवाल जी के साथ बहुत बदतमीजी की, अभद्रता की। इस पूरे मामले की जानकारी 112 नंबर पे कॉल करके स्वाति मालीवाल जी ने पुलिस को दी।
और अब यहाँ मौका आता है कि उनके जो वकील हैं, अरविंद केजरीवाल के वकील कांग्रेस के नेता रहे हैं अभिषेक मनु सिंघवी, जो कि राज्यसभा जाना चाहते हैं, और अरविंद केजरीवाल को इस पूरे मामले में जमानत चाहिए थी। ऐसे में राज्यसभा सीट को रिक्त करने की एक, एक मजबूरी आम आदमी पार्टी के सामने आ गई, अरविंद केजरीवाल के सामने आ गई। अब अरविंद केजरीवाल ने स्वाति मालीवाल को कहा कि वे राज्यसभा पद से, राज्यसभा सांसद पद से त्यागपत्र दे दें, जिसकी पीछे वजह यह थी कि अभिषेक मनु सिंघवी को वह सीट देनी थी। अभिषेक मनु सिंघवी के लिए सीट खाली करने के लिए स्वाति मालीवाल बिल्कुल तैयार नहीं थी। अरविंद केजरीवाल मजबूर थे, अगर वे उन्हें पार्टी से निकालते हैं तो राज्यसभा की सदस्यता नहीं जाती है, यह नियम है। अब दो स्थितियों में अभिषेक मनु सिंघवी को राज्यसभा सांसद बनाना है, जिसके स्वाति मालीवाल को हटाना है। स्वाति मालीवाल तैयार नहीं है, उनको पार्टी से निकाला नहीं जा सकता। ऐसी परिस्थिति में अरविंद केजरीवाल ने स्वाति मालीवाल से अपना संपर्क पूरी तरह से कट कर दिया और उनके कोई भी बात सुनने से इनकार कर दिया। जब वे प्रचार के लिए जमानत पर वापस आए, स्वाति मालीवाल ने उनसे मिलने के बहुत सारे प्रयास किए, मगर उन्होंने समय नहीं दिया। तो वे मुख्यमंत्री आवास 13 मई की सुबह पहुँच गई। राज्यसभा सांसद होने के नाते और प्रगाढ़ संबंध होने के नाते मुख्यमंत्री आवास में उनके एंट्री पर कोई रोक नहीं थी, वे वहाँ तक पहुँच गई। जैसा हमें अंदर से पता चला, वे उस कमरे तक पहुँच गई जहाँ एक ड्राइंग रूम था, मतलब जहाँ गेस्ट आकर बैठते हैं, और उसके बाद का जो कमरा है उसमें अरविंद केजरीवाल लोगों से मिलते हैं। वहाँ बाहर विभव, विभव रहते हैं, जो कौन मिलेगा कौन नहीं मिलेगा इस पर अरविंद केजरीवाल की कंसर्न लेते हैं और उसके बाद वे अंदर जाने देते हैं।
स्वाति मालीवाल ने अंदर जाने की जबरदस्ती की, विभव ने उनको मना किया। स्वाति मालीवाल विभव की सुनने को बिल्कुल तैयार नहीं थे। उन्होंने कहा कि मुझे अरविंद केजरीवाल यानी मुख्यमंत्री से मिलना ही मिलना है। आखिरकार मजबूर होकर विभव ने स्वाति मालीवाल को एक धक्का दिया। उस धक्के की वजह से स्वाति मालीवाल नजदीक में पड़े सोफे के पास गिर गई और उसके बाद ये पूरा हंगामा खड़ा हुआ। दोनों पक्षों में तीखी बहस हुई और स्वाति मालीवाल ने तत्काल पुलिस में फोन कर दिया और वहां से ये मामला उजागर हुआ। तो ये पूरी कहानी एक राज्यसभा सीट को लेकर के है, जिसको स्वाति मालीवाल से छीनकर अभिषेक मनु सिंघवी को देना है। वे अभिषेक मनु सिंघवी जो अरविंद केजरीवाल को इन कठिन परिस्थितियों में बहुत ही एक ऐसे, एक ऐसे बेस पर जमानत दिला लाए जो कोई बेस ही नहीं है। भारत के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ कि चुनाव प्रचार के लिए किसी व्यक्ति को जमानत मिली हो और वो अरविंद केजरीवाल हैं और वो वकील हैं अभिषेक मनु सिंघवी, और शर्त ये थी कि हमको राज्यसभा की सदस्यता दिलाई जाए। अरविंद केजरीवाल ने तो ये शर्त मंजूर कर ली, मगर उनके पास में मजबूरी है कि राज्यसभा की कोई सीट ऐसी नहीं है जिस पर वे मनु सिंघवी को सेट कर सकते। तो स्वाति मालीवाल की बलि देनी थी, स्वाति मालीवाल अपनी बलि के लिए तैयार नहीं थी, जिसके पीछे ये पूरा झगड़ा क्रिएट हुआ है और ये पूरा माहौल बना है जिस पे आज पूरे देश में सियासत हो रही है। कहने का मतलब है कि अरविंद केजरीवाल जब जमानत से लौटे हैं तो यहाँ आए तो वे नमाज करने थे, लेकिन रोजे उनके गले पड़ गए। कहने को बहुत अच्छी शुरुआत हुई थी उनके जनसंपर्क और जनसभाओं की, लेकिन इस पूरे मामले को भारतीय जनता पार्टी ने तुरंत कैच कर लिया है और कई जगह प्रेस कॉन्फ्रेंस करके प्रेस कॉन्फ्रेंस करके भारतीय जनता पार्टी ने इसका जमकर विरोध किया। और अब नतीजा ये है कि ये मामला अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी के खिलाफ जा रहा है। उनके पास कोई जवाब नहीं है कि क्यों विभव अरविंद केजरीवाल के साथ हैं, क्यों संजय सिंह ने विभव को ही दोषी ठहरा दिया। और अब इस मामले में स्वाति मालीवाल अपना पूरा बयान दिल्ली पुलिस को दे रही हैं। तो निकट भविष्य में ये मामला बहुत बड़ा होने जा रहा है। इसमें बहुत बड़ा तरीके से हो सकता है फिर से कहीं ना कहीं अरविंद केजरीवाल का इन्वॉल्वमेंट लिया जाए। महिला उत्पीड़न का मामला है, महिला के साथ दुर्व्यवहार का मामला है, एक राज्यसभा सांसद के साथ दुर्व्यवहार का मामला है, तो प्रकरण बहुत बड़ा होने जा रहा है। और इस राजनीति में आम आदमी पार्टी कहीं ना कहीं जो विवादों से कभी ना कभी घिरी ही रहती है, एक नया विवाद अपने ऊपर ले लिया है। और इससे एक बात यह भी स्पष्ट हो रही है कि ये जो शांत सा दिखने वाला आम आदमी पार्टी का घर है, इसके बीच इसके अंदर बर्तनों की खड़खड़ाहट बहुत ज़्यादा है। बर्तन अब केवल आपस में लड़ नहीं रहे, लड़कर टूट रहे हैं और टूटने की आवाज़ बाहर तक जा रही है और लोगों को पता चल रहा है कि इस पार्टी में सब कुछ ठीक नहीं है, बहुत कुछ गड़बड़ है और ये गड़बड़ कितनी है और इसका असर पार्टी पर कितना होगा निकट भविष्य में पता चल जाएगा। खासतौर पर चार जून के बाद बहुत कुछ पता चलेगा। तो जो भी पता चलेगा उससे मैं आपको अवगत कराऊंगा, कोशिश करूंगा कि उसके अंदर क्या हुआ वो भी बताऊं। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे इस वीडियो पर कमेंट कीजिए, इसको लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।